देखिए एक और बड़ी खबर आपको बता देते हैं, बीजेपी सांसद gautam gambhir का केजरीवाल पर बड़ा हमला। एक साल तक दिल्ली के सीएम ने कोई तैयारी नहीं की, ये गंभीर की ओर से कहा गया।
स्वास्थ्य सेवा ठीक करने की जगह विज्ञापन में पैसे खर्च किए। सीएम केजरीवाल ने छह सौ करोड़ रुपए विज्ञापन में बहा दिए, ये आरोप gautam gambhir ने arvind kejriwal पर लगाया है।
इतना पैसा अस्पताल में खर्च करते तो ऐसी नौबत ही नहीं आती, gautam gambhir ने यह भी कहा है। साफ तौर पर निशाना साध दिया है बीजेपी सांसद gautam gambhir का केजरीवाल पर बड़ा हमला सामने आया है।
एक साल मिला था सीएम साहब को तैयारी करने के लिए, एक साल में कुछ भी नहीं किया। फिर से आप एक, हम एक ही चीज रिपीट करते जाएंगे कि एक साल में अगर कोई छह सौ करोड़ अपने ऊपर लगा सकता है तो इससे ये पता चलता है कि कितना सेल्फ ऑब्सेस्ड आदमी है। ये छह सौ करोड़ रुपए में अगर आपने कोविड सेंटर खोला होता या फिर आपने आईसीयू बेड्स बनाए होते या आपने वेंटिलेटर्स लिए होते, उससे भला होता दिल्ली की जनता का, या जो आपके जो ऐड आते हैं उससे भला होता। और आप सेंटर को देखो, सेंटर ने सप्लाई ऑक्सीजन की इंक्रीज करी है दिल्ली में। इससे पता चलता है कि सेंटर हर तरीके से दिल्ली की जनता को सपोर्ट करना चाहती है, वक्त वक्त पे मदद भी करना चाहती है। पिछले साल भी गृह मंत्री जी ने जब इंटरवीन किया था तब डी आर डी ओ का जो कोविड सेंटर खुला था सरदार वल्लभ भाई पटेल, वो भी गृह मंत्री जी की इंटरवेंशन के बाद ही खुला था। तो मुख्यमंत्री जी को भी कुछ करना चाहिए, सिर्फ आके बड़े बड़े वायदे कि हमारे इतने बेड्स अवेलेबल हैं, पाँच हज़ार बेड्स अवेलेबल हैं, डेढ़ सौ आईसीयू बेड्स अवेलेबल हैं। आप तो खुद ग्राउंड पे हैं, आपको पता है कि क्या हालत है दिल्ली की, कितने बेड्स अवेलेबल हैं, कहाँ पर बेड्स अवेलेबल हैं, कहाँ है आईसीयू बेड्स, कहाँ है ऑक्सीजन बेड्स, कहीं पे भी कुछ अवेलेबल नहीं।
एक और बड़ी खबर आपको बता दें, दिल्ली के डीडीयू अस्पताल के बाहर अव्यवस्था देखने को मिल रही है। अस्पताल में मरीजों को भर्ती नहीं किया जा रहा है। कल इलाज नहीं मिलने से एक शख्स ने दम तोड़ दिया था।
ये बड़ी खबर लगातार आपको बता रहे हैं, अस्पताल में मरीजों को यहां पर भर्ती नहीं किया जा रहा है। ये जानकारी दी जा रही है कि यहां पर बेड नहीं है और कल एक शख्स ने इलाज नहीं मिलने से दम भी तोड़ दिया था।
इस वक्त हम दिल्ली के दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल के बाहर मौजूद हैं और कल जिस तरह से हमने आपको रिपोर्ट दिखाई थी कि एक बुजुर्ग ने यहाँ दम तोड़ दिया था, वहीं आज की तस्वीर देखिए, आज की तस्वीर देखिए कि देखिए दो मरीज यहाँ तड़प रहा है, सांस लेने की दिक्कत है। क्या कह रही हैं आप,
प्लीज इन्हें भर्ती करा दीजिए जो इनको आइसोलेशन मिल जाए।
क्या दिक्कत है, क्या क्या दिक्कत हो रही है?
इनको सांस लेने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रखी है। मुझे एक घंटे से ज्यादा हो गया यहाँ पे इमरजेंसी में मैं घर से निकाल के लाई हूँ इनको इसी मारे।
आप आप इनको उठाइए, आप उनको उठाइए। क्या दिक्कत हो रही है? सांस लेने में दिक्कत हो रही है। क्या कोविड है क्या? तो कोविड का टेस्ट हुआ है? आप इसको उठाइए, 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 इनको उठाइए। ये ये तस्वीर है और देखिए यहाँ यहाँ लिखा हुआ है गेट के बाहर, तस्वीर दिखाना चाहेंगे, तस्वीर दिखाना चाहेंगे कि गेट के बाहर गेट के बाहर emergency for Covid patient only, लेकिन उसके बावजूद भी नहीं जाने दिया जा रहा था। लेकिन जब हम यहाँ पहुंचे हैं उसके बाद यहाँ एंट्री दी जा रही है। ये तस, ये Zee Hindustan की खबर का असर है। इनको एडमिट कृपया कराइए आप, जान चली जाएगी तो फिर कुछ नहीं है। तो ये ये लगातार ये लगातार हालात जो हैं वो गंभीर होते जा रहे हैं और देखिए एक के बाद एक जो, जो है पेशेंट यहाँ पहुंच रहा है जिनकी हालत काफी गंभीर जो है वो नजर आ रही है। कमोबेश कमोबेश इसी तरह की जो स्थिति है वो अस्पताल के बाहर नजर आ रही है। देखिए जब जब मीडिया यहाँ नहीं पहुँचता है, जब हम यहाँ नहीं पहुँचते हैं, तब एंट्री जो है वो नहीं दी जाती है। लेकिन जब जैसे ही Zee Hindustan के कैमरे को अस्पताल प्रशासन या फिर गार्ड्स की ओर से देखा जाता है तब एंट्री दी जाती है। ये होता है खबर का असर, Zee Hindustan की खबर का असर। और देखिए अभी एक बंदा यहाँ तड़प रहा था और जब हम यहाँ पहुँचे हैं तो उसके बाद अंदर अस्पताल के अंदर जो है उसको जाने की इजाज़त दी गई है। तो ऐसे में सबसे बड़ा सवाल है कि इस तरह की लापरवाही आखिरकार क्यों, क्योंकि कल भी एक एक शख्स ने यहाँ दम तोड़ दिया था। आप क्या कुछ कहना चाह रहे हैं,
ग्यारह बजे से गेट बंद है, सारे गेट बंद है ग्यारह बजे से, ठीक है। अब आप आए तो एंट्री हो रही है, यहाँ लोग मर रहे हैं, यहीं गिर रहे हैं। अभी कितने लोगों को लेके गए अंदर,
ऐसा क्यों? जब हम पहुंचते हैं, कल भी हमने देखा, जब हम पहुंचते हैं तब एंट्री मिलती है।
ये तो ये बताएंगे ना। आप पहुंचते हो तब अंदर क्यों नहीं जाना? आपके सामने की बात होती थी, कैसे लोग मर रहे हैं यहाँ पे, लोग लोग जाने नहीं दे रहे हैं, अंदर से मना कर रखा है जी हमारे को। हॉस्पिटल किस लिए है?
लगातार Zee Hindustan जो है वो मरीजों के हक में जो है आवाज़ उठाता रहेगा और जो अस्पताल सोया हुआ है उसको जगाने का काम करेगा। और देखिए कमोवेश इसी तरह की स्थिति कमोवेश इसी तरह की जो स्थिति जो है वो लगातार लगातार देखने को मिल रही है। और कैमरा पर्सन नरेंद्र के साथ सुमित कुमार, जी मीडिया, दिल्ली।
चलिए सीधा रुख करते हैं, सुमित हमारे सहयोगी लगातार बने हुए हैं। सुमित, आपकी ही रिपोर्ट अभी हमने दर्शकों को दिखाई कि कैसे जब Zee Hindustan का कैमरा वहां पर पहुंचता है, आप वहां पर पहुंचते हैं तो फिर हरकत में अस्पताल के जो प्रशासन है वो आ जाता है। लेकिन ये भी तो सवाल है ना, क्या मरीज की जिंदगी की कोई कीमत यहां पर नहीं है क्या अस्पताल के लिए?
आ, बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा। और देखिए जब मैं करीब एक घंटे पहले पहुंचा था तो यहाँ किसी भी मरीज को सुध लेने वाला यहाँ कोई नहीं था। यहाँ तक कि गेट जो है बाकायदा बंद कर दिया गया था, किसी की एंट्री नहीं दी जा रही थी। देखिए यहाँ अभी हमने सी एम ओ से बात की है, उसके बाद कैजुअल्टी हेड से बात की है डॉक्टर राजेश कोहली से, उसके बाद डॉक्टर राजेश कोहली ने हमारी बात को सुनी, उसके बाद दो डॉक्टर को यहाँ बाहर भेजा था और जो दोनों मरीज यहाँ तड़प रहे थे उनको अंदर कैजुअल्टी में एडमिट कराया गया है। देखिए मरीज के परिजन है वो क्या कहते हैं, उनकी जुबानी सुनिए। क्या स्थिति थी मेरे आने के पहले?
इस टाइम उस टाइम बहुत ज़्यादा मतलब उनकी धड़कनें चल रही थी और आ, मतलब सांस लेने में तड़प रहे थे, सांस लेने में दिक्कत आ रही थी।
वो तड़प रहे थे, मैंने देखा था।
सर ने मतलब उनको डॉक्टरों को बोल के एडमिट करा दिया है। बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या अब अब क्या स्टेटस अंदर ले गए हैं कैजुअल्टी में?
अंदर लेके गए हैं, अंदर लेके गए हैं और कोविड नहीं है, उनको सांस लेने में दिक्कत है।
सांस लेने में दिक्कत है तो कैजुअल्टी में लेके गया गया।
सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि गेट पे इधर से इधर भगा रहे, ये क्या सिस्टम है? आदमी मना कर दे तो सबसे बेटर है ना। ये कोई तरीका थोड़ी है, उस गेट से वहां जाओ, इस गेट से वहां जाओ, बस ये चक्कर लगाते रहो। गार्ड कह देते उस गेट पे जाओ, इस पे गेट पे जाओ, ये क्या चक्कर है? बस सबसे बड़ा सिस्टम ये है।
बिल्कुल बिल्कुल देखिए, लेकिन अब मैं आपको बता दूं कि दो जो मरीज यहां तड़प रहे थे उनको अंदर कैजुअल्टी में एडमिट कर दिया गया है।
और ठीक है।
डॉक्टर राजेश कोहली से हमने बात की, उसके बाद संज्ञान लिया, लेकिन अभी भी स्थिति देखिए, अभी भी स्थिति संभली नहीं है क्योंकि यहाँ बेड्स नहीं है। और देखिए एम्बुलेंस में भी एक मरीज है जिसको ऑक्सीजन की जरूरत है, लेकिन अस्पताल ने मना ये कहते हुए कह, कह दिया है कि ना ही उनके पास बेड है ऐसे में हम एडमिट नहीं कर सकते हैं। क्या स्टेटस है, कौन है आपके फादर?
बिल्कुल सुमित, आपकी सूझबूझ और संवेदनशीलता की वजह से एक मरीज की जान बच पाई है।
पिता है। क्या यहाँ डॉक्टर स्वाति आई थी?
इसी तरह से आप मरीजों की आवाज भी उठाते रहिए और जो मदद हो सके उनकी आप जरूर करिए। इस बीच हितेन भी हमारे साथ सुमित जुड़ गए हैं, हितेन का हम रुख कर लेते हैं। हितेन, सुमित जो हालात दिखा रहे हैं और सुमित की संवेदनशीलता की वजह से जो उनकी कोशिश थी उसकी वजह से एक मरीज की आज जान बच पाएगी, लेकिन ये कब तक चलेगा? जब तक कैमरा नहीं होगा तब तक क्या मरीजों को अस्पताल में एडमिशन नहीं मिलेगा?
बिल्कुल मलिका, देखिए हालत इतना खस्ता है दिल्ली सरकार के सारे अस्पतालों का। ये जी टी बी हॉस्पिटल में देखिए चार घंटे से मैं यहाँ खड़ा हुआ हूँ, चार घंटे से ना कोई डॉक्टर है ना कुछ है। इस कमरे के अंदर पेशेंट्स के साथ ही डेड बॉडी भी जो है कोविड की पड़ी हुई है। यहाँ लोग जो है घंटों से लाइन में लगे हुए हैं। हम इन्हीं से बात करते हैं। कितने घंटे से आप खड़े हैं यहाँ पर?
प्लीज
कई घंटों से लोग जो है ऐसे ही खड़े, लेकिन मरीजों को अंदर एंट्री नहीं दी जा रही है। लोगों से ही बात करते हैं। कितने सर कितने घंटे हो गए आपको?
साढ़े तीन घंटे हो गए खड़े हुए यहाँ पे।
साढ़े तीन घंटे से। क्या कह रहे हो?
डॉक्टर नहीं है, डॉक्टर स्टाफ पे चल गए, अंदर कोई है नहीं, ऑक्सीजन लेवल कम कम हो रहा है, वो करेंगे एडमिट। डॉक्टर गायब है।
हाँ हाँ,
कभी डॉक्टर नहीं है, तीन घंटे हो जाए, चार घंटे हो जाए, कभी डॉक्टर को लाइन में लगो, डॉक्टर को देखो फिर पेशेंट मर रहे हैं।
एक दो पेशेंटों का हालत खराब है अभी अंदर।
ऐप पे देखा तो बेड खाली थे, यहाँ है तो डॉक्टर नहीं है, लाइन लगी हुई है।
हाँ ये ये देखिए यहाँ पे अंदर डॉक्टर ही नहीं है ये कह दिया गया है।
डॉक्टर स्टाफ में चले गए बताओ।
लोग यहाँ पर जो है बाहर अपने मरीजों के साथ बैठे हुए हैं, इंतज़ार कर रहे हैं कि कब डॉक्टर आएगा। चार घंटे हो गए। दूसरी तरफ देखिए, यहाँ राइट में देखिए, ये एम्बुलेंसों की भी लंबी कतार जो है लग चुकी है। एम्बुलेंस से भी पेशेंट्स आ रहे हैं, लेकिन ये लिए नहीं जा रहे क्योंकि कह रहे कि ना अंदर ऑक्सीजन है ना बेड है। ऐसे में अगर ये यही सड़कों पर अगर मरीजों की अगर मौत होती है तो क्या दिल्ली सरकार जिम्मेवार है या अस्पताल जिम्मेवार है? मरीज़ के जो परिजन है वो तो कहीं ना कहीं दर बदर भटकते रहेंगे। दूसरी ओर इस कमरे के अंदर देखिए, ये कमरे के अंदर डेड बॉडी और मरीज़ साथ में रखे हुए हैं। देखिए डेड बॉडी और मरीज़ साथ में रखे हुए हैं। ये तस्वीरें हैं, ये तस्वीरें हैं कि आदमी मर रहा है तो उसे उठाकर मोर्चरी में रखने वाला भी कोई नहीं है, उसे हाथ लगाने वाला भी कोई नहीं है।
monitor more.
देखिए क्या कह रहे हैं, क्या क्या कंडीशन है।
कुछ कोई कंडीशन नहीं है। It's so bad condition, you can't resist to here.
देखिए यहाँ पर जो भी अस्पताल में लोग पहुँच रहे हैं वो खस्ता हालत में ही लोग, मतलब राम भरोसे चल रहे दिल्ली सरकार के अस्पताल। ये हम कह सकते हैं कि यहाँ पर मरीज़ जो है चार चार पाँच पाँच घंटों से यही ऐसे सड़कों पर जो है अस्पताल के बाहर इमरजेंसी वार्ड में पड़ा हुआ है, लेकिन डॉक्टर जो है कि वो उठकर अपने कमरे से यहाँ इमरजेंसी वार्ड के पास आने के लिए तैयार नहीं हो रहा है। अब इसका जवाब कौन देगा? क्या मुख्यमंत्री arvind kejriwal देंगे? क्योंकि वो तो लगातार अपना हाथ झाड़ते हुए कह रहे हैं कि हमारे पास ये सब कमियां हैं, अब हमने केंद्र से अपील की है, केंद्र सरकार देख ले क्या कर सकती है, लेकिन ये स्थिति आने क्यों दी मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने?
ठीक है हितेन, लौटेंगे आपके पास क्योंकि बेहद विचलित कर देने वाली ये तस्वीरें हैं।
जब ये स्थिति आने क्यों
सुमित भी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। सुमित, आपके वहां पर कोई परिजन मौजूद हो, क्या अभी स्थिति है, क्या परेशानियां लोगों को आ रही हैं और क्या समाधान हो पा रहा है, आप जानने की कोशिश करिए।
जी बिल्कुल, देखिए यहाँ फिलहाल अगर बात की जाए बेड्स की तो बेड्स पूरा फुल हो चुका है। तीन सौ की, की संख्या में बेड्स हैं यहाँ। हालांकि कल दस बेड्स खाली थे, लेकिन आज जब हमने सी एम ओ से बात की तो बेड्स पूरी तरह से फुल हो गए हैं। इसीलिए आप आप देख सकते हैं कि एम्बुलेंस, कई एम्बुलेंस यहाँ पहुंची हैं और यहाँ सीधे डॉक्टर स्वाति आई थी अंदर से, उन्होंने सीधे साफ कह दिया कि हमारे पास बेड्स नहीं है, इसलिए हम एडमिट नहीं कर सकते हैं। उनके लड़के हैं जो मरीज हैं अंदर। क्या क्या स्टेटस है अभी
अंदर तो भरा हुआ है सब कुछ,
R T P C R की टेस्टिंग भी नहीं कर रहे हैं। सुबह सात बजे का आया, अभी भगा दिया कि टेस्टिंग नहीं होगी।
अंदर भरा हुआ है, कहता है बेड ही नहीं है।
डॉक्टर स्वाति यहाँ पहुंची थी, क्या कहा उन्होंने,
हाँ, उन्होंने ये कहा कि ऑक्सीजन नहीं है हमारे पास, ना हमारे पास बेड है, कहाँ रखेंगे, आप इनको ले जाओ, ऑक्सीजन कहीं से दिलाओ। मैं कहाँ से अरेंज कराऊँ, मैं सब जगह घूम के आया हूँ, कुछ नहीं हो रहा है।
क्या कह रहे हैं?
बिल्कुल सुमित, देखिए ये वाकई मरीजों का जब दर्द सुनते हैं तो दिल पसीज जाता है और मन में यही सवाल उठ रहा है कि मुख्यमंत्री arvind kejriwal जो कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करिए कह रहे थे कि मैं हूं यहां पर, कोई परेशानी हो तो मेरे पास आए, लेकिन जो दिल्ली के अस्पतालों की ये बदहाली है, ये जो दुर्दशा है, इसकी जवाबदेही किसकी है, कब इस पर वो जवाब देंगे? बहुत शुक्रिया आप दोनों का फिलहाल जुड़ने के लिए। नजर आप बनाए रखें, लौटते रहेंगे आपके पास अपडेट्स के लिए।
बिल्कुल, लगातार हर बड़ी खबर आप तक पहुंचाते रहेंगे और Zee Hindustan लगातार आपसे यही अपील करता है कि अगर आपको कोई जरूरी काम ना हो तो आप अपने घरों में ही रहें, अपनी सुरक्षा खुद करें। एक छोटे से ब्रेक के लिए आप रुक रहे हैं, जल्द लौटेंगे।